हाँ तो फ्रेंड्स, जैसे हमने कहा था कि चालू का डाउनफॉल शुरू हो गया है और डाउनफॉल जो है वो रुकने का नाम ही नहीं ले रहा। एक के बाद एक के बाद वो ऐसी गलतियाँ, ऐसे कांड कर रही हैं कि उससे उनका डाउनफॉल ना केवल रुकेगा बल्कि और तेज़ी से नीचे जाएगा। तो भाई कहीं तो जाकर रुक जाओ। अगर चाहती हो कि ये जो लेविश लाइफ है, ये जो स्टाइलिश लाइफ आप अपना जी रही हो ना, उसको अगर मेंटेन करना चाहती हो तो अपने आप को रोकथाम लगाना तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब क्या नया कांड किया है, पॉडकास्ट को ध्यान से सुनिएगा, आपके साथ शेयर करते हैं। Hi friends, welcome back to my channel. Channel में न्यू है तो चैनल को subscribe कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कि हमारे आने वाली video की नोटिफिकेशंस आपको पहले ही मिल जाए। अब अपना अपना सो कॉल्ड ठंडा सा व्लॉग पहले अपलोड करके और उसको चला लिया एक क्लिक बैट करके, तो अब जो है उन्होंने अपना रियल वाला जो है व्लॉग है जो कि तीन दिन का, चार दिन का, पूरे हफ्ते की अपडेट अपडेट कर चुकी है। चलिए देखते हैं क्या है उसमें ख़ास बात। शुरुआत करती है एक जू से, जहाँ पे बहुत सारे एलिफेंट्स हैं। तो उसमें देखो बचकाना हरकत, बचकानी हरकतें क्या है, कहती है अच्छा ये सांस कहाँ से लेता है, पिज़्ज़ा पूछ रही थी ये सांस कहाँ से लेता है। और रियली मतलब वो लड़की उन्नीस साल की हो गई है और उसके बावजूद भी टेंथ क्लास का एक्चुअली अभी उसने एग्ज़ाम दिए हैं जिसमें बहुत ही कम नंबरों से वो पास हुई थी, वो इलेवेंथ में आ गई और उसको ये नहीं पता कि हाथी सांस कहाँ से लेता है। और रियली मतलब बिल्कुल शर्म नहीं आती तुम लोगों को कि अपनी बचकानी हरकतों से बाज नहीं आ रहे। और एक नहीं, पूरा ख़ानदान ही ऐसा है कि अभी और भी बताएंगे और क्यों मैं इस तरह से बोल रही हूँ। तो कहती है पिज़्ज़ा ने पूछा तो उसने सांस लेकर दिखा भी दिया। My God, चालू तुम्हें बिल्कुल भी शर्म नहीं है, बिल्कुल भी रुकने का नाम नहीं ले रही हो तुम, एक के बाद एक के बाद ऐसे कांड पे कांड किए जा रही हो। तो हम आ गए हैं मैसूर सिटी और यहाँ पे हम जो है फॉर्च्यून होटल में पहुँच चुके हैं। और होटल हम जो है ना हमने बुक तो कर लिया है, लेकिन जो सबसे अच्छा कमरा है ना वो फ़नी अपने लिए चुनेंगे। भाई क्यों नहीं चुनेंगे वो, क्योंकि फ़नी की बीवी पैसे दे रही है तो सबसे अच्छा कमरा भी फ़नी के होना चाहिए। बाकी जिनको भी लपेट के लेकर आए हैं साथ में वो अच्छा कमरा क्यों लेंगे भाई। तो फ़नी को तो जैसे बच्चे होते हैं ना, और बच्चों को बड़ी खुशी होती है कि नहीं हम सबसे अच्छी चीज़ लेंगे, हम पहली चीज़ लेंगे, बिल्कुल लाइक इसी तरह से ये उनकी हरकतें हैं। वो चुईया है ना जिसको ज़रूरत से ज़्यादा चीज़ें मिल रही हैं, अपनी उम्मीद से ज़्यादा चीज़ें मिल रही हैं, वो कह रही हैं अरे सबसे अच्छा लिया है, सबसे अच्छा लिया है। अरे भाई मालिक हैं वो तुम लोगों के, तो मालिक का कमरा तो अच्छा होना ही चाहिए ना। फिर जब जो कमरा मिला फिर उसमें उम्मीद लगा के कहती है चलो हमारे लिए यही बहुत अच्छा है। तुम्हारे लिए ये वाकई में ही बहुत अच्छा है, क्योंकि हो सकता है तुम्हें कभी मैसूर देखने के लिए भी नहीं मिलता शायद लाइफ में, क्योंकि जैसी तुम्हारी हरकतें हैं उससे तो तुम यही खुद साबित कर कर दिखा रही हो। मैं नहीं कह रही हूँ, ये खुद जाहिर कर कर दिखा रही है अपनी हरकतों से, जैसे कि हर चीज़ में जाहिर कर फनी दिखाता है ना, मैंने ये मिठाई नहीं खाई, मैंने ये नहीं खाया, मैसूर पाक नहीं खाया, मैंने आपको ये खा के नहीं देखा, मैंने चमचम नहीं खाई, मैंने ये नहीं खाया, मैंने वो नहीं खाया, हलवे में घी डाल दो, दाल में घी डाल दो, ये मतलब जैसे नदीदे होते हैं ना, नदीदे बिल्कुल नीयत ख़राब वाले लोग होते हैं, और जिनको कोई चीज़ शायद ज़िंदगी में देखने को मिली नहीं और उनको अचानक मिल गई तो उनको हाय माया हाय माया लगी रहती है, लाइक बिल्कुल उसी तरह से इसकी घटिया हरकतें हैं। अरे भाई ये कहते हैं ना जिनको नया नया, जो वाकई में ख़ानदानी लोग होते हैं ना, जो पहले से पैसे देखते आ रहे हैं, भले चाहे उनमें आगे चल के पैसा ना रहे, लेकिन उनमें ना डिग्निटी बहुत होती है उनमें ना, उन चीज़ों को सहन करने की और उनको ना बड़े ही स्टाइलिश तरीके से जीने की ज़िंदगी बहुत होती है। वो ना इस तरह से नहीं दिखाते जिनको नया नया पैसा मिलता है। ये घटिया हरकतें ना उनकी होती हैं। देख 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 बेटी बुआ ये क्या कह रही है, हमारा रूम सबसे अच्छा है। मतलब एक तो सबसे अच्छा रूम ले लिया, ऊपर से चालू उनको जता जता के कह रही है हमारा रूम सबसे अच्छा है। हद है भाई बचकानी हरकतों की। तो बड़े हो जाओ भाई, बड़े हो जाओ, कब बड़े हो गए? तो कहती हमने कहा एक ही रात के लिए तो है, सारी ज़िंदगी थोड़ी ना यहाँ रहोगे ना भाई, टिक जाओ तुम, सारी ज़िंदगी टिक जाओ यहाँ पे। जानबूझ के अपनी खाला से ये कहलवा रही है, पता नहीं उनको पट्टी पढ़ाई है क्या है मासूमियत बनने की। कहती है मैसूर की दो ही चीज़ें तो फेमस हैं, तो फटाक से खाला बोलती है मसूर की दाल। ओ my God, हंस के भी दिखा रही है मसूर, ये मसूर नहीं है ये मैसूर है। पहले खुद तो सीख ले तब दूसरों को सिखा देना। या ये जानबूझ के कहलवाया गया था रिलेवेंट दिखाने के लिए, मासूम दिखाने के लिए, ये दिखाने के लिए। ओ my God, देखो इनकी फैमिली कितनी भोली भाली सी सीधी है। और भोला कोई नहीं है, तुम जिस खाला की बात कर रही हो ना वो भी एक नंबर की बहुत तेज़ तर्रार औरत है, सुमड़ी में खेलने वाली। किसी भी जगह जाओ लेकिन ये मेरे लोग एक जगह बैठकर बातें करो और चाय पियो, और चाय की तो तुम दीवानी हो। और भाई सूट क्या पसंद कर करके गई है ये, मतलब जो भी सूट इसने पहने ना हरियाली से भरे हुए, बिल्कुल मैं तोता मैं तोता, सचमुच में तोता बन के गई है। और उस पर भर भर के जो बंदरों की तरह अपने गाल लाल किए हैं भाई साहब। और मुझे सबसे ज़्यादा हंसी तो जब आई जब इसी सूट में और इसकी किसी एक जो भी कोई अंधभक्त होगी, किसी ने एक छोटी सी क्लिपिंग बना के स्टोरी शेयर की होगी, उसने इसने रीशेयर की है, उसने और ज़्यादा फिल्टर लगा लिया, तो जो टिंट लगा रखा था वो फिल्टर की वजह से और ज़्यादा बंदर जैसे गाल दिखाई दे रहे थे। देखो जरा, अगर मुझे स्क्रीनशॉट मिलेगा तो मैं लगाऊंगी डेफिनेटली। ये देखिए ज़रा। और जितना ये टिंट लगाती है ना नॉर्मली, भाई साहब मैसूर में आके तो कुछ ज़्यादा ही टिंट लगाया है, ये दिखाने के लिए कि मैं बड़ी कश्मीर की कली हूँ। भाई तुम कश्मीर की कली नहीं हो, हाँ तुम्हें कश्मीर पसंद ज़रूर होगा, तो एक काम करो ना बस जाओ वहाँ पर जाके। कभी कहती है मुझे कश्मीर के सेब बहुत पसंद है, कभी कहती है मुझे कश्मीर के सूट बहुत पसंद है, कभी कुछ और कहती है, कभी कुछ और कहती है। और इसने तो इसमें नाम भी लिया है, अरे कश्मीर की याद आ गई जब हम वहाँ पे गए थे, मतलब जब पहाड़ियों पे से उतर रही थी ना, उतरा नहीं जा रहा था इससे। चली जाओ भाई बस जाओ वहाँ पे जाके। और देखोगे ना जब वो फनी कह रहा है होटल वाले आके तुम्हें कुछ कॉम्प्लीमेंट्री देकर गए हैं, होटल वाले क्या कॉम्प्लीमेंट्री देंगे भाई, तुम्हें खुद कॉम्प्लीमेंट्री कोई पैसे मिले हैं उसमें तुमने ये ला कर दिया है। और देखो ये कहीं घूमने गई थी जहाँ पे इसे कोई चीज़ पसंद आई थी, वो इसने शूट नहीं करा। वो क्यों नहीं शूट करा भाई पूछो इससे, हर चीज़ शूट करने वाली। तो ये जो काले रंग की कुर्ती पहनकर बैठी है ना, ये उससे पहले खरीद लिया है और उसको मटक भी लिया है। क्यों भाई वहाँ से कपड़े लेकर नहीं आई थी क्या अपने पास से? ये जो तुझे यहाँ से खुद खरीद खरीद के पहनने पड़ रहे हैं, तो उसको तुरंत पहन भी लिया। और काले दुपट्टे से तो भाई क्या अनलिमिटेड प्यार है, टोटका है क्या है इसका, मतलब जब भी निकलेगी ना काला दुपट्टा, सबसे ज़्यादा काला दुपट्टा ओढ़ती है कान के पीछे करके। तो कहती है क्या है क्या है, तो देखती है कि चांदी की ब्रेसलेट। ओ तब तुमने मुझे क्यों नहीं कहा, मेरा तो लेने का बहुत मन था, तुमने क्यों नहीं लेने दिया।
मतलब हद है भाई बचकाने हरकत की, निब्बा निब्बी कहीं की। तो देखो जब भाई तुमसे पैसे लिए हैं तो डेफिनेटली तुम्हें पता ही होगा कि इतने की क्या चीज़ आएगी, क्योंकि तुम रेट पता कर कर आई हो। मैं समझ गई, खोलने से पहले तो तुझे सब चीज़ें पता चल जाती थी, तो तुम इतने नाटक कितना करके दिखाती है भाई, शर्म नहीं आती? पता है कि अब सारी दुनिया के सामने पर्दाफाश हो चुका है, लेकिन उसके बावजूद भी नौटंकी करनी ही करनी है। और एक चीज़ नहीं और नोटिस की, भाभी की इतनी नकल करती है, इतनी नकल करती है कि उनके जैसे बुंदे भी पहन लिए, अब चाहे वो कहीं से मैच हो रहे हों नहीं हो रहे हो, वो पहनती है ना इस तरह की ज्वेलरी, वो जो एंटिक टाइप की जो ज्वेलरी होती है। मगर नहीं, अब इसको झुमके भी पहनने हैं। वैसे क्या कहती है, मैं कभी बड़े बड़े नहीं पहनती। ओ my God, झूठ बोलने की कहीं कोई तो हद हो, पर इस औरत की तो कोई हद ही नहीं है, ये रुक ही नहीं रही है झूठ बोलने से, एक के बाद एक के बाद एक के बाद वही वाला। <laughs> तुम्हें पता नहीं था जब तुम्हारे से पैसे मांगे इसने और ये लेकर आया है खरीद के, तो तुम्हें तो डेफिनेटली पता होना ही चाहिए कि कौन सा वाला है, क्या लेकर आया है ये। ये मैंने शॉप पे देखा था, ये महंगा लग रहा था इसलिए मैंने नहीं लिया था। अच्छा भाई, तेरी जो है, जो तू करोड़ों रुपए साल के कमा रही है, तेरी तो औकात है नहीं खरीदने की, और जो तेरा नल्ला एक रुपया नहीं कमाता साल भर में, उसकी इतनी हैसियत है कि वो तुम्हारे लिए ये खरीद कर लेकर आए। वाह यार, झूठ बोलना बंद करो बेशरम। कैसी मुसलमान है, कैसी हिजाबी है ये, नकली हिजाबी। झूठ बोलना, फरेब करना और धोखा देना, फिर अप-, अपने आप में निब्बा निब्बी बन के दिखाना, हसद रखना। लोग हमें कहते हैं तुम बड़ी हसद रखते हो, तुम बड़ी जलन रखती हो। अरे भाई मैं क्या रखूँगी, एक खुद जल कुकड़ी से, एक जलनखोर से मैं क्या जलन रखूँगी। मैं अपनी ज़िंदगी में जैसी हूँ बहुत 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 खुश हूँ, सुकून के साथ हूँ और अपने परिवार और अपने बच्चों के साथ इतनी ज़्यादा खुश हूँ। और इसको क्या नसीब क्या है, सिर्फ एक पैसा, पैसों से लोगों को ख़रीदना, पैसों से खुशियाँ खरीदना, पैसों से लोगों को खुश कर करके दिखाना और उसको शूट करना, जिसकी खुद की लाइफ में कोई खुशी नाम की कोई चीज़ नहीं है, जो खुद अपने छोटे से नन्हे प्यारे से भतीजे तक को देखकर खुश नहीं होती है, उससे कोई क्या जलन करेगा यार। वो खुद एक नंबर की जल कुकड़ी है, भाई से जलती है, भाभी से जलती है, हर किसी से जलती है। यानी कि अगर वो लड़की है ना पिज़्ज़ा, वो एक परसेंट इससे कुछ ज़्यादा अच्छा काम कर लेती है ना, उस तक से तो ये जलती है, क्योंकि इसको भी नाखून बढ़ाने का शौक है और उसको भी नाखून बढ़ाने का शौक है। अब ये क्योंकि एक इन्फ्लुएंसर है, एक हिजाबी बन गई है, एक नौटंकी बाज औरत है, तो ये दिखा नहीं सकती क्योंकि फिर पकड़ी जाएगी, तो उससे जलकर उससे भी नहीं बढ़ाने देती, उसको भी नहीं बढ़ाने देती, करने देती। और फिर अपने आप ही उसको जो है पट्टी पढ़ाएगी इस्लाम की, और फिर चाहे फिर खुद पे भी वही अपना लेती है। अभी अगर आप ध्यान से देखेंगे तो वो जो नेल वो करा कर आई थी ना टिप पर, जो वो ब्लै-, इतने तो अच्छे साफ़ सुथरे नाखून नहीं होते, बढ़े हुए नाखून किसी के भी इतने सफ़ेद और इतने साफ़ सुथरे नहीं होते जितने इसकी हैं। डेफिनेटली इसने वो ट्रांसपेरेंट और वो सफ़ेद वाला नेल पेंट लगा रखा जो कि नेल्स के किनारी पर लगा देते हैं। क्या कहते हैं उसको मुझे ये तो ध्यान नहीं है, क्योंकि भाई मैंने कभी ये मैंने करवाए हैं ना मुझे मालूम है, बट मुझे इतना पता है कि वो एक तरीके का नेल पेंट ही होता है जो नाखून के टिप पर लगवाया जाता है। देखो जरा मुझे स्क्रीनशॉट मिलेगा तो मैं डेफिनेटली लगाऊंगी यहाँ पे, और आप देखिएगा क्लोजअपली कि वो नाखून के टिप पर इसने भी वो नेल पेंट लगवाया हुआ, लेकिन दिखाया नहीं क्योंकि नेल जो है वो ट्रांसपेरेंट इसने वो पेंट लगवाया हुआ है, फिर किनारी पर टिप पर इसने सफ़ेद लगवाया हुआ है, तो वो ऐसा लग रहा है जैसे ओरिजिनल है। पर इतने ओरिजिनल सफ़ेद नाखून जो है ना किसी के नहीं होते टिप पे से, क्योंकि बड़े हुए नाखून जो है ना वो हल्के से फेड कलर के होते हैं। अब ये देखो एक स्क्रीनशॉट लगाया है, जब ये बैठकर पिज़्ज़ा यहाँ पे नेल पेंट उतार रही थी तो इसने भी ये सेम काम करवाया हुआ था, यानी कि पूरा नेल जो है वो ट्रांसपेरेंट है और टिप पर वो वाइट कलर की लग रही है। और जो पहली उंगली है ना वो उस पहली उंगली पे से क्योंकि छूट चुका है तो वो नॉर्मल हो गई है, लेकिन यहाँ आने के लिए वापस से उसने नेल पेंट लगाया। मतलब इसको इतनी शर्म नहीं आती है कि ये खुद तो करती करती है गलत काम और बच्चियों से भी गलत काम करवाती है। अब देखो इसने नेल साफ़ कर लिए थे ना, अब अब वापस से ब्राउन कलर की नेल पेंट लगाई हुई है पिज़्ज़ा ने। अब देखो भाई खाला जो है बिल्कुल अपनी ड्यूटी पे तैयार होगी, क्योंकि उनको पता है कि तुम्हारी दिलाई हुई जो भी चीज़ है वो हमें शूट करके दिखानी है, क्योंकि तुम्हें शूट भी तो करना है। तुम पैसे खर्च करती हो तो वो तुम्हारा पूरा हक बनता है कि तुम उसको शूट करो और उससे और पैसा कमाओ, जिससे कि हमें और चीज़ें दिलाओ। तो खाला लग गई अपनी ड्यूटी पे, ये देखो सूट हमारा, सूट दिखाओ हमारा, ये तुमने दिलाया था, कैसा लग रहा है? हाँ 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 हमने दिलाया था, अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है। मतलब अगर उसे चालू को याद नहीं था तो खाला ने अपनी ड्यूटी निभाई है, क्योंकि खाला अब सालों में हो गई है भाई, यहाँ रह रही हैं तो उन्हें हर चीज़ का पता है कि कब कौन से कदम पे मुझे क्या करना है। और अगर बाद में पता चला कि ये सूट मैंने दिलाया था और खाला ने ये नहीं अपना काम किया तो फिर खाला को सुननी पड़ती। पिज़्ज़ा भी अच्छी लग रही है, बता दिया कि ये टॉप भी मैं दिलवा के लेकर आई हूँ, जैसे कि और कपड़े मैं दिलवा कर लेकर आती हूँ। और साथ ही साथ भाई भाभी को भी शेड हो जाता है इस चक्कर में कि इनका सारा खर्चा सब चीज़ का सबका मैं उठाती हूँ, भाई भाभी कुछ नहीं करते हैं। और देखो मैंने कहा था ना यहीं का लिया हुआ काला कुर्ता जो है पहनकर खड़ी हुई है, तो अब यहीं से वो कुर्ते नाप नाप के अपनी अम्मी के लिए कुर्ते ले रही है, जिसको पहले खुद खरीद कर पहन चुकी है। कि वो ब्रेसलेट लूज था तो वो पतला वाला ब्रेसलेट ले लिया, उससे पैसे भी बच गए। ओ माय गॉड, बचे हुए पैसों से कितना महान काम किया और कितनी उसकी अक्लमंदी दिखा रही है। ऊपर से वैलिडेशन भी चाहिए, दिमाग का काम किया ना, तो कहता है हाँ खूब दिमाग का काम किया है। और कहती है और पिज़्ज़ा ने लिए ये अंगूठी। और भाई जब अंगूठी दिखा रही है तो आप बहुत ही ध्यान से और क्लियरली देख सकते हो कि पिज़्ज़ा के नाखून पे नेल पेंट लगा हुआ, जो कि अभी तक भी नहीं छूटा है, यानी कि वो अभी तक भी बिना उन्हीं के इसी तरह से मतलब वो कोई पाक हालत में वो नहीं घूम रही है, क्योंकि जब तक नेल पेंट छूटेगा नहीं वो तब तक गुसल पूरा होगा नहीं, तो इंसान जो है वो पाक नहीं रह सकता। देखो जरा एक स्क्रीनशॉट लगाया है, अंगूठी के साथ साथ आपको नेल पेंट भी दिख जाएगा। अब भाई चल निकल पड़े हैं मैसूर पैलेस देखने के लिए, जो कि भाई भाभी ने नहीं दिखाया था। अगर आपको याद होगा मैंने वो पॉडकास्ट बनाया था तो उन्होंने सिर्फ जाते हुए वहाँ पर दिखाया और आते हुए दिखाया और ये कहा कि हमने मैसूर पैलेस देख लिया, लेकिन वहाँ की एक सिंगल क्लिपिंग नहीं थी, वहाँ के वहाँ के बारे में एक सिंगल भी बात नहीं थी। एक एक डिटेलिंग में बताया, एक एक डिटेलिंग में, जिससे कि पता चल सके कि भाई भाभी ने कुछ नहीं दिखाया, वो इवन वहाँ पर गए ही नहीं, क्योंकि वहाँ पर सारा था घूमने फिरने का काम और इतना घूमना फिरना दोनों के बस की है नहीं। तो भाई मुझे लग रहा है सिर्फ वहाँ गए हैं और यहाँ से बाहर से बाहर ही नज़र मार के फिर वापस कट्टू अगले सीन में दिखा दिया कि हमने देख लिया है। तो फिर वहाँ गए क्यों हैं भाई, अगर तुम्हें ऐसा ही था तो। और दूसरों को नसीहत और ख़ुद को फजीहत करने वाली के नेल्स देख लो भाई, हाथ पे कितने बड़े बड़े से उसके नेल्स हो रहे हैं, इनको ना काटती है ना कुछ करती है और उन्हीं हाथों से बनाती है और उन्हीं हाथों से खाती है। छी कितनी गंदी है ये औरत। एक स्क्रीनशॉट लगाया, जरा स्क्रीन की तरफ देखिए। अब आता है वो मेन पॉइंट और कहती है फ्रेंड्स शूज़ उतार के अंदर जाना पड़ता है, और वहीं से जो लोग सुनाना शुरू किया है भाई इसने इतनी बदतमीजी किया है। एक बात बताओ, कहीं पर भी अगर ऐसी जगह जाओगे जो कि लोगों के लिए पाक जगह है, किसी के लिए भी हो, चाहे किसी भी धर्म की हो, दरगाह हो या फिर मंदिर हो या भी कोई भी पूजनीय चीज़ें हो, जगह हो जहाँ पर प्रेयर की जाती है, वहाँ डेफिनेटली शूज़ उतार के, क्योंकि शूज़ गंदी चीज़ें होती हैं, वो वहाँ पर नापाक चीज़ें होती हैं, वहाँ नहीं जा सकती, तो डेफिनेटली वहाँ पर उतार कर जाते हैं। तो इसको ये बात पहले ही बोल देनी चाहिए थी कि डेफिनेटली वहाँ पर कोई, अब देखिए भाई पैलेस है तो डेफिनेटली वहाँ मस्जिद तो होने से रही, डेफिनेटली वहाँ पर कोई प्रतिमा होगी, किन्हीं भी ईश्वर कोई भी प्रतिमा होंगी डेफिनेटली, इसलिए वो शूज़ उतारने के लिए वहाँ पर बोला जाता है। और वो झोले वहाँ पे वो रख रखे हैं जिससे कि आप उस जगह को शूज़ के साथ ना जा सको। तो उसमें इसको पहले से बोलना चाहिए था, लेकिन फिर भी इसने इतनी बदतमीजी से पेश आया वहाँ पर और इतनी बदतमीजी से जवाब दिया, शूज़ उतार के जाना पड़ता है फ्रेंड्स, पता नहीं क्यों। तुम तो नन्ही चुन्नी मुन्नी प्यारी बच्ची हो ना, हो चौंतीस साल की, लेकिन हरकतें तुम्हारी चार साल से भी छोटे बच्चे की। तुम में से ज़्यादा ना तो, तो, तो तुम्हारी मैनेजर है ना, उसकी जो लड़की है उसमें सेंस है और उसमें अकल है चीज़ों को सोचने समझने की। पता नहीं क्यों शूज़ उतार दिया, अंदर कोई ऐसी चीज़ हो सकती है, वैसी चीज़ हो सकती है। अरे बेवकूफ़ औरत ये नहीं सोच सकती, यहाँ पे जब पैलेस है, राजा महारानी रानी महारानी से बिलोंग करता है, तो वहाँ डेफिनेटली कोई भी रिलीजन जो है वो हिंदू रिलीजन ही होगा, तो इसी वजह से वहाँ पे कोई ना कोई भगवान की प्रतिमा डेफिनेटली होगी। यही वजह है कि जूते चप्पल पहनकर नहीं जाया जा सकता। भाई मस्जिद होने का तो वहाँ सवाल ही नहीं उठता है, और कोई भी किसी भी तरह का वहाँ पे कुछ और ऐसी भी चीज़ नहीं है। और जूते चप्पल सिर्फ इन दो ही जगह पे उतारे जाते हैं, चर्च में भी उतारे जाते हैं, लेकिन ये तो पता है ना कि वो राजा महारानी का है। और भाई फनी भाई असली फॉर्म में अपने असली अवतार में नजर आए, अल्लाह के नाम पे दे दो बाबा, अल्लाह के नाम पे दे दो बाबा। जोक्स अपार्ट, एंटर से एंडिंग तक सारी डिटेल में हर चीज एक एक चीज डिटेलिंग में दिखाई जा रही है और वो भाई भाभी को दिखाया भी जा रहा है। सामने यहाँ पे छोटी छोटी कुछ मंदिर जैसी चीजें रखी हुई हैं। भाई वो मंदिर ही है, जैसे लोग घर में छोटे मंदिर रख लेते हैं, वो एक, एक तरीके से ऐसे छोटे मंदिर ही हैं जहाँ पर भगवान जी की प्रतिमाएं रखी हुई हैं। बिल्कुल क्लियर आवाज़ आ रही थी, जो गाइड बोल रहे थे ना, जिन्होंने एक एक लाइन बोली ना, वो एकदम क्लियर आवाज़ आ रही थी। हाँ, आसपास की नॉइज़ भी आ रही थी कि जो भी है डेफिनेटली आएगी, जब वहाँ पे पैलेस है, इतनी बड़ी बड़ी ऊंची ऊंची दीवारें हैं, इतनी पब्लिक है और वो वहाँ पे वो सब बोल रही हैं। अब इसके व्लॉग के लिए ऐसा तो नहीं हो सकता ना कि वहाँ पे सब बोलना बंद कर दें, तो डेफिनेटली सबकी आवाज़ आ रही थी। बट जो उन्होंने गाइड ने बोला था वो क्लियरली सुनाई दे रहा था, लेकिन उसके बावजूद भी उसकी आवाज़ को आवाज़ को काट कर इसने ये बोला कि उनकी आवाज़ नहीं आ रही थी। एक्चुअली वो उनके बारे में सुनाना नहीं चाहती थी कि हिस्ट्री क्या है, किसने क्या किया, किसके नाम पे है, कैसे है, किसने कितने कितने काम किए। और हमें यहाँ के बारे में जानकर बहुत ज़्यादा खुशी है और उसी खुशी खुशी में तुम भगवान जी को भगवान जी ना कहकर उनको सिंगल नेम से पुकार के बदतमीजी करके निकल पड़ी है ना, इसलिए लोगों ने तुम्हें इतनी बुरी तरह से सुनाया। भाई मैं तो कहूँगी अगर सेंटिमेंट हर्ट हुए हैं तो डेफिनेटली इसको उसकी सज़ा भी मिलनी चाहिए, इसको आकर माफ़ी मांगनी चाहिए और रिपोर्ट करो, मैक्सिमम रिपोर्ट करो। अगर आपको कहीं ना कहीं हर्ट हुआ है तो डेफिनेटली इसके उस व्लॉग को रिपोर्ट करो जहाँ से आपके सेंटीमेंट हर्ट हुए हैं। अच्छा भाई, हमने एक चीज़ नोटिस की, जो गाइड थे उन्होंने गणेश नाम ओनली बोला, लेकिन फिर किसी के कमेंट से हमें ये पता चला कि वहाँ पे साउथ इंडिया में ऐसे ही बोलते हैं। तो जहाँ जैसे बोलते हैं तो वो वहाँ से वैसे बोलते हैं, तो इतना लोगों के सेंटीमेंट हर्ट नहीं हुए होंगे जितना जब आप लोग जैसे रिस्पेक्ट के साथ बोलते हैं, जहाँ आपके यहाँ पे जैसा बोला जाता ना, आपको भी एटलीस्ट वैसे ही बोलना चाहिए था। लेकिन सिंगल नेम लेने की वजह से गणेश जी नहीं कहा, क्योंकि उनको रिस्पेक्ट से पुकारा जाता है, जो भी भगवान है उनको रिस्पेक्ट से ही पुकारना चाहिए। लेकिन इसने ऐसा ना पुकार के जितने भी इनके हिंदू भाई बहन थे, जो भी subscriber थे, वो उनके सेंटीमेंट हर्ट हुए। भाई डेफिनेटली जाइए रिपोर्ट मारिए उनके, अगर आपके सेंटीमेंट हर्ट हुए तो रिपोर्ट मारिए, क्योंकि ऐसे इंसान को सबक सिखाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जो निहायत ही बदतमीज़ हो और जाहिल हो, और अपने जाहिलपंती में ना एक के बाद एक के बाद सारी हदें पार की जा रही हैं। और वहीं दिखाते हुए उसने वॉइस ओवर करके कहा है, जबकि इसने वॉइस ओवर किया है बाद में, उसके बाद तो कम से कम इसको ठहराव से तमीज़ के साथ, अगर चलो फ्लो फ्लो में उसने एट the moment live बोल दिया होता तो चलो समझ में भी आता कि नहीं सूझा, लेकिन जहाँ जहाँ पे इसने वॉइस ओवर किया तो वो बहुत ही सोच समझ के किया जाता है, क्योंकि हम भी वॉइस ओवर करते हैं, हमें भी पता है कौन सी जगह पे हमें क्या बोलना है, कितना संभल कर बोलना है। उसके बावजूद भी इसने वहाँ पर उनको सिर्फ गणेश कहा, ना कि गणेश जी कहा कि यहाँ गणेश का मंदिर है तो इनको गणेश जी बोलना चाहिए था, और डेफिनेटली इसको सामने आके माफ़ी मांगनी चाहिए। एक नहीं, इसने तीन बार बोला, इसलिए गणेश का मंदिर बच गया था, इसलिए गणेश का मंदिर है, यहाँ गणेश का मंदिर है। भाई तुम्हें ऐसे नहीं बोलना चाहिए था, तुम्हें गणेश जी बोलना चाहिए, उनको कितने रिस्पेक्ट से आपको पुकारना चाहिए। अगर चलो अपने लिए ना से कम से कम उनके लिए से जो आपके subscriber, हिंदू subscriber हैं, जो आपके पॉडकास्ट को देखते हैं, आपको सपोर्ट करते हैं, आपको सपोर्ट करते हैं, इसलिए आज आप इस मुकाम पर हो। हमारा धर्म किसी के और के धर्म का मजाक उड़ाना, किसी और के गॉड को डिसरेस्पेक्ट करना नहीं सिखाता है। मैं एक बीइंग अ मुस्लिम, मैं भी इस बात को अग्री नहीं करूँगी। जिस तरह से इसने ये पेश आई है, जिस तरह से इसने बोला है, बिल्कुल सरासर गलत है, बराबर दंडनीय है। तो आपको अगर लगता है कि आप ये कर सकते हो और आपके हाथ में ताकत है, क्योंकि देखो जनता के हाथ में बहुत ताकत होती है, तो जाइए और इसके व्लॉग को रिपोर्ट मारिए, क्योंकि इन जैसे लोगों को सबक सिखाने का यही एक तरीका है। वरना इन जैसे लोगों को ना ये अपने आप को ही, खुद को ही भगवान समझने लग जाते हैं, यानी कि खुद को ही सबसे ऊपर समझना शुरू करते हैं। मैं लिटरली इनको मैच नहीं कर रही हूँ भगवान जी से, मैं इसलिए कह रही हूँ कि ये अपने आप को बहुत बड़ा महान और फरिश्ता समझने लग जाते हैं। ये सोचते हैं कि हम तो गलती करते ही नहीं है और हम जो दिखाएंगे, जो बोलेंगे, डंके की चोट पे बोलेंगे, हमें सफाई पेश करने का कोई नहीं है, हमें किसी को सफाई नहीं देनी, सफाई नहीं देनी तो क्यों आ जाते हो भाग भाग के सफाई देने के लिए? आखिरकार तुम्हें मजबूर किसने किया? इसी जनता ने मजबूर किया ना कि तुम आओ और आके जो है सफाई दो और बताओ कि क्यों तुम सहर को अपने साथ नहीं लेकर गई थी। तो भाई जनता की जो है ना बहुत बड़ी ताकत है, आखिरकार तुम्हें वो ताकत एक दिन ज़रूर देखने के लिए मिलेगी। अगर जनता चाहे तो आसमान पे बिठा सकती है और जनता चाहे तो ज़मीन में ठूस भी सकती है तुम्हें। तो दिखाओ जनता अपनी ताकत दिखाओ। और इसी के साथ मैं ये व्लॉग यहीं एंड करती हूँ। बहुत सारे वैलिड पॉइंट बाकी है जिनको हम नेक्स्ट पॉडकास्ट में कवर करेंगे, इसी को हम यहाँ अभी एंड करते हैं। चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट video में। टिल then bye bye, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।